में ना ने behind गुबी के कैसे स्नैक्स तो विल्कुल ही कम तेल pior बन्ने वाली रेशिपी teraz कर दोदों इस रेसिपी की सुरुआत कर लेता है सबसे पहले मैंने गोबी को लिया है, गोबी को मैंने अच्छी तरह पानी में दो के इसके छिलके हमने निकाल लिये और इसके बाद इसको टुकडों में हम अलग कर दिया है, टुकडों में अलग करने के बाद मैंने पानी गरम करने के लिए रखावा था, पानी जैसे हमारा इसमें थोड़ा सा मैंने डाला इसमें नमक, नमक डालने के बाद अपनी गोवी जो हम इसमें सिफ्ट कर देंगे और गोवी को हमें कम से कम 12-13 मिनिट तक अच्छी तरह उबालना है तब तक जब तक यह सौफ्ट ना हो जाए आज चमें डालेंगे इसमें काली मिर्च और थोड़ा सा नमक टेस्ट के साफ से इसके बाद मैंने अपनी गोवी जो वाली रखी थी इसको शिफ्ट कर देंगे अच्छी तरह हमने जो है इसे मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हम इसे कम से कम 10-15 मिनिट के लिए अलग से रख देना है इसके बाद मैंने एक पैन लिया है पैन में हम एक एक करके जो है अपनी गोवी को शिफ्ट कर देंगे गोवी को shift करने के बाद एक चम्मची हम इसमें डालेंगे सर्सोगा तेल इसको जो हमने अच्छी तरह जो है fry करना है और तत्त पकाना है जब तक ये अच्छी तरह जो है पकना जाए अलर्ट प्लेट हम इसे करते रहेंगे और अच्छे तरह पकने के बाद हम जो ऐसे गर्मा गर्म जो है निकाल लेंगे और सर्फ करेंगे बिल्कुल तीखी वाली अरी चेटने के साथ तो वीडियो पसना है लाइक, सेर चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए गया दोस्तों